तुम रुके चले प्रिय बार बार, इस पार कभी उस पार कभी। तुम टूटे जुड़े हजार बार, इस पार कभी उस पार कभी। नमस्कार, shekharvaani में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arunshekhar, आपके लिए कविताएं लेकर आता हूं और गज़लें और गीत। तो इस बार नीरज की एक ऐसी रचना लेकर आया हूं जो नारी के बारे में है। नारी के विषय में बहुत सारी कविताएं लिखी गई हैं, बहुत सारी कहानियां लिखी गई हैं और जैसे कि प्रसाद की रचना में कहा गया है कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, और अलग-अलग अंदाज में नारी को लेखक प्रस्तुत करते हैं। तो चलिए नीरज की राय जानते हैं, इस गीत के ज़रिए वो क्या कहना चाहते हैं। चलिए सुनते हैं गीत नारी। हम्म, अर्ध सत्य तुम अर्ध स्वप्न तुम अर्ध निराशा आशा, अर्ध सत्य तुम अर्ध स्वप्न तुम अर्ध निराशा आशा, अर्ध अजित जित अर्ध तृप्त तुम अर्ध अतृप्त पिपासा, आधी काया आग तुम्हारी आधी काया पानी, अर्धांगिनी नारी तुम जीवन की आधी परिभाषा, इस पार कभी उस पार कभी तुम बिछड़े मिले हजार बार, इस पार कभी उस पार कभी। आगे लिखते हैं कि तुम कभी अश्रु बन कर आँखों से टूट पड़े, तुम कभी गीत बन कर सांसों से फूट पड़े, तुम टूटे जुड़े हजार बार, इस पार कभी उस पार कभी। तम के पथ पर तुम दीप जला धर गए कभी, तम के पथ पर तुम दीप जला धर गए कभी, किरणों की गलियों में काजल भर गए कभी। तम के पथ पर तुम दीप जला धर गए कभी, किरणों की गलियों में काजल भर गए कभी। तुम जले बुझे प्रिय बार बार, इस पार कभी उस पार कभी। फूलों की टोली में मुस्काते कभी मिले, फूलों की टोली में मुस्काते कभी मिले, शूलों की बाहों में अकुलाते कभी मिले। तुम खिले झरे प्रिय बार बार, इस पार कभी उस पार कभी। तुम जले बुझे प्रिय बार बार, इस पार कभी उस पार कभी। तुम बन कर स्वप्न थके, तुम बन कर स्वप्न थके, सुधि बन कर चले साथ, धड़कन बन जीवन भर तुम बांधे रहे गात।
तुम बन कर स्वप्न थके, सुधि बन कर चले साथ, धड़कन बन जीवन भर तुम बांधे रहे गात, तुम रुके चले प्रिय बार बार, तुम रुके चले प्रिय बार बार, इस पार कभी उस पार कभी, तुम पास रहे तन के तब दूर लगे मन से, तुम पास रहे तन के तब दूर लगे मन से, जब पास हुए मन के तब दूर लगे तन से, तुम बिछुड़े मिले हजार बार, इस पार कभी उस पार कभी, इस पार कभी उस पार कभी। वाह, बहुत ही शानदार रचना थी नीरज की। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं आपको ये रचना कैसी लगी, और दूसरों को तो आप भेजेंगे ही, लोगों को शेयर करें, क्योंकि अच्छी चीज़ें जितना शेयर की जाएं उतनी ही बढ़ती हैं। तो चलिए इस रचना के साथ ही आपसे विदा लेते हैं, फिर भेंट होगी नई रचना के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।